कांग्रेस खुद को जो है सेल्फ गोल करती हुई नजर आ रही है, चाहे वो श्रवण कुमार का स्टेटमेंट हो या shanti dhariwal का।
थी उन्होंने उनको एक्सेप्टेंस दी नहीं जानी चाहिए।
भी बड़े मगरमच्छों को पकड़ना बाकी है, छोटी मछलियों को ही पकड़ा है, तो क्या लगता है किस और इशारा कर रही है?
इशारा क्या है? अगर आप करना चाहते हो तो करिए ना आप।
कि कांग्रेस ने जनता के गले में उधारी का जो है सांप डालने का काम किया है। चार हजार करोड़ का कोयला इंपोर्ट हो आ, मंगाया जा सकता था, वहीं जो है कांग्रेस ने अट्ठारह हजार करोड़ का कोयला इंपोर्ट किया। कारण
ये सब जानते हो कोयले की माइंस किसकी हैं।
सत्र के दौरान कांग्रेस खुद को जो है सेल्फ गोल करती हुई नजर आ रही है, चाहे वो श्रवण कुमार का स्टेटमेंट हो या shanti dhariwal का, क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, दोनों ही जो स्टेटमेंट थे, श्रवण कुमार जी का जो स्टेटमेंट था ना, वो सबके लिए नहीं था। उन्होंने पर्टिकुलर कुछ लोगों का नाम लेके इंगित करते हुए ये बात कही थी कि इस प्रकार के जो लोग हैं, जो उसमें पूरे समाज का ही मैं समझता हूँ एक मैसेज भी खराब होता है। कुछ लोग मान लो कोई नेता बेईमानी करता है तो फिर उसकी वजह से और नेताओं पे भी एक आक्षेप लगता है, यार नेताओं ने ये कर दिया। या कोई एक अधिकारी भ्रष्ट होने से लगता है यार अधिकारी भ्रष्ट हो गए। इसी प्रकार से कोई इस प्रकार के जिनके बारे में कहा गया पर्टिकुलर, उन्हीं को लेके बात थी। लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ, श्रवण कुमार जी तो साधु संतों का बहुत मान सम्मान रखते हैं और उन्होंने ये बात कही भी। जहाँ तक dhariwal जी की जो बात है वो जिस वे में कही गई, वो क्योंकि आसन पे भी कोटा से आने वाले सदस्य थे, रापस का उनका था, लेकिन उनकी गलती थी। उन्होंने इन चीज़ों की विधानसभा में कोई, मैं समझता हूँ, कहीं भी एक परसेंट भी ऐसी चीज़ों की यहाँ रखने का कोई मतलब ही नहीं है। उनको एक्सेप्टेंस दी नहीं जानी चाहिए।
भजनलाल सरकार बार बार जो है एक बात कह रही है कि अभी बड़े मगरमच्छों को पकड़ना बाकी है, छोटी मछलियों को ही पकड़ा है, तो क्या लगता है किस और इशारा कर रही है?
देखिए, इशारे जो भी हों, मैंने पहले ही मैंने कहा ये बात को कि भाई अपन छोटी छोटी मछलियों को पकड़ रहे हैं। देखिए, आज पेपर लीक का जो नेटवर्क है वो पूरे देश में फैल चुका है। हम rajasthan का नाम लें या दिल्ली का नाम लें, हरियाणा का नाम लें, वो आ, मैं समझता हूँ कोई राज्य इससे नहीं बचा हुआ है, सेंटर नहीं बचा हुआ है। अलग अलग भर्तियाँ, सेना की भर्तियों के अंदर ऐसे फर्जीवाड़े पकड़े गए हैं, कोर्ट की भर्तियों के अंदर ऐसे फर्जीवाड़े पकड़े गए हैं। तो मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि जो इस प्रकार का सरगना जो है, जो इसको बड़े तरीके से पूरा चला रहा है और जिसके लिए हमारी सरकार ने बहुत मजबूत कानून बनाया, पूरे देश में सबसे मजबूत कानून rajasthan ने बनाया है। हमारे दस परसेंट जो ताकतवर कानून भारत सरकार ने बनाया है और भारत सरकार कानून बना रही है, इसका मतलब पूरे भारत की ये समस्या है, तो उस पर रोक लगनी चाहिए। क्योंकि हमारे जो युवा साथी हैं मेहनत करते हैं, उनके माँ बाप जो है क्या कमाते हैं, नहीं कमाते हैं, खुद खाना कम खाते हैं, कपड़े कम पहनते हैं, मकान नहीं बनाते हैं, वो चाहते हैं कि मेरा बच्चा अच्छा पढ़ लिख करके कहीं लग जाए। और फिर जब पता चलता है कि पेपर लीक हो गया या उसका फ़ायदा उठा के जो क्रीम है, जो मैं समझता हूँ इंटेलिजेंट बच्चे हैं, वो रह जाते हैं, टॉपर रह जाता है, और जो फर्जीवाड़ा करके जिनके अंदर क्वालिफिकेशन नहीं है वो सीट पे बैठ जाता है, तो दोहरा नुकसान है। एक तो जिस प्रकार का कैलिबर बच्चे के अंदर होना चाहिए वो कैलिबर तो आया नहीं, वो तो घर बैठ गया। और भ्रष्टाचार से जो आया है वो पहले भ्रष्टाचार का जो पैसा है उसको कमाने की कोशिश करेगा, उसको उतनी नॉलेज नहीं रहेगी। तो लायक और नालायक वाला ही अंतर है। तो वो चीज़ें जो है मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है कि जो लायक बच्चे हैं उनको मौका मिलना चाहिए।
लेकिन bjp सरकार तो लगातार आरोप लगा रही है कि कांग्रेस राज में ही सबसे ज़्यादा पेपर लीक हुए हैं और कई ऐसे नाम हैं जिनके ऊपर बाकायदा इशारा भी करती हुई नजर आती है bjp सरकार की, उनका इन्वॉल्वमेंट है।
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, सीधी बात कहना चाहूँगा, हमारे पाँच साल में और उससे पहले पाँच साल bjp के में हमसे ज़्यादा पेपर लीक bjp के समय में हुए। सबसे पहले बात ऑन रिकॉर्ड है, विधानसभा का सत्र शुरू हुआ था, पहला क्वेश्चन लगा था हनुमान बेनीवाल जी का, जिसके अंदर खुद सरकार ने जवाब दिया है। एक नंबर बात। दो नंबर बात यह है कि हमने कानून मजबूत बनाया सबसे। तीसरा नंबर बात यह है कि इन लोगों ने जितने लोगों को पकड़ा है उससे कहीं ज़्यादा लोगों को हमने पकड़ा था। चौथे नंबर की बात, हमारे समय में जो पेपर लीक हुए वो खुद सरकार ने खोले, और bjp के समय में जो पेपर लीक हुए बच्चे कोर्ट में गए और कोर्ट के आदेश के बाद में उनको पेपर लीक माना गया। इतना अंतर है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जब पाँच अब आठ महीने हो गए हैं तो आठ महीने में इशारा क्या है? अगर आप करना चाहते हो तो करिए ना, अब किस चीज़ का इंतजार है आपको? आप ये इशारे करना, पार्टी की को कमज़ोर करने के लिए एक इस प्रकार का माहौल आप फैला रहे हो, बयान इस प्रकार के दे रहे हो, जब आप लोगों के पास कुछ है तो आप करिए जांच। हम तो पहले दिन कहा है कि जो भी दोषी है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
लगातार कांग्रेस विरोध जता रही है प्रदेश के अंदर बिजली संकट को लेकर, तो जो कांग्रेस विरोध जता रही है, हीरालाल नागर ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस ने जनता के गले में उधारी का जो है सांप डालने का काम किया है। जहां साढ़े चार हजार करोड़ का कोयला इंपोर्ट हो मंगाया जा सकता था, वहीं जो है कांग्रेस ने अट्ठारह हजार करोड़ का कोयला इंपोर्ट किया। कारण
कारण भारत सरकार, भारत सरकार के निर्देश थे कि आपको 10 परसेंट कोयला जो है इंपोर्ट करना पड़ेगा। ये भारत सरकार के ऑर्डर हैं, जिसकी वजह से हमें घटिया क्वालिटी का और महंगे दामों में बाहर से कोयला मंगवाना पड़ा। और ये सब जानते हो कोयले की माइंस किसकी हैं, और वो rajasthan को नहीं, पूरे देश की जितनी भी सरकारें हैं, राज्य सरकारें, उन सब के लिए भारत सरकार ने ऑर्डर जारी किया, जबकि हमारे देश के अंदर कोयला खूब है। तो इसका जवाब तो ये दें, वो पेपर बताएं कि भारत सरकार ने ऑर्डर नहीं दिया। भारत सरकार खुद राज्यों पे दबाव बना रही थी कि आप 10 परसेंट कोयला इंपोर्ट करना कंपलसरी है, इसकी वजह से हमने करना पड़ा, जिसका सही कह रहे हैं, इतना नुकसान राज्य का हुआ, महंगे रेट में हमको लेना पड़ा। लेकिन एक दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा, देखिए जिस प्रकार से ये लोग जो जवाब दे रहे हैं पिछली सरकार को, आज आठ महीने बाद में भी कोस रहे हैं, कोसिए, कोई वो बात नहीं है, लेकिन ये सरकार का काम होता है कि बिजली की व्यवस्था करें। हमने महंगी खरीदी, ठीक है महंगी खरीदी, लेकिन आम जनता को, किसान को परेशान तो नहीं होने दिया। आप भी खरीदो महंगी। सरकार का काम क्या है? आप महंगा सस्ता अगर आप देखोगे तो आप क्यों एसी ट्रेन चला रहे हो? लोकल ट्रेन चला दो, मत चलाओ एसी। आप क्यों एसी बसें चला रहे हो? आप क्यों बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना रहे हो? आप करो ना ओपन में। स्कूलों को क्यों इतने पैसे खर्च कर रहे हो? महंगी शिक्षा पढ़ रही है तो पेड़ के नीचे पढ़ाओ ना क्लासों को। अब आप हॉस्पिटल में जाओ, कोई गोली आपको एक रुपए की भी मिलेगी, कोई इंजेक्शन आपको करोड़ों रुपए का भी मिलेगा, तो फिर क्या वो करोड़ वाले की जरूरत नहीं है? जहां करोड़ वाले इंजेक्शन की जरूरत है वहां करोड़ का भी लगेगा, जहां एक रुपए की गोली की जरूरत है वहां एक रुपए की गोली भी लगेगी। इसमें हम ये नहीं कह सकते कि महंगी जो दवाइयां हैं ये बंद कर दो और सस्ती हम जनता को देंगे, ये नहीं है। आज जिम्मेदारी सरकार की होती है। हमारे समय में कोविड आया, कोविड का जो मैनेजमेंट हमने किया, चालीस चालीस हज़ार रुपये का इंजेक्शन हमने जनता को फ्री दिया, तीन तीन लाख रुपए का इंजेक्शन हमने जनता को फ्री दिया, ताकि कोई भी व्यक्ति इलाज के अभाव में नहीं जान जाए उसकी। आज सरकार का मतलब ये होता है कि लोगों को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराना। आज ट्रांसपोर्ट की बात करें हम, अब रोडवेज कोई कमाने के लिए थोड़ी है, हॉस्पिटल कोई कमाने के लिए थोड़ी है, फिर प्राइवेट में सरकारी में अंतर क्या है? हमारे स्कूल जो है वो कमाने के लिए थोड़ी है, बिजली और पानी जो है ये कोई कमाने के लिए है क्या? जनता को सेवा देनी सुविधा है। कमाने के लिए आपके पास माइनिंग है, कमाने के लिए आपके पास टैक्सेज हैं, कमाने के पास और बीस प्रकार के जो टैक्सेज हैं जो सरकार लगाती है अलग अलग डिपार्टमेंटों पे, वो हैं, वो लगाइए।
वो लेके आप जनता की जो ज़रूरत की जो चीज़ें हैं उनको तो आपको पूरा ही करना पड़ेगा। ये बात मैं कहना चाहूँगा।
लेकिन ऐसा एक स्टेटमेंट रहा हीरालाल नागर का जो है कि सर्दियों में कांग्रेस ने बिजली उधार ली, क्योंकि उनको पता था कि आगे कांग्रेस सरकार तो आएगी नहीं, तो इसलिए जो कर्जा है जनता के माथे मंड दिया, bjp के माथे मंड दिया।
कोई bjp के माथे नहीं, ये तो थोड़ी सी कसर रहेगी कि कांग्रेस आई नहीं, कोई आने में कोई कमी नहीं छोड़ी। सत्तर एमएलए हमारे जीत के आए, पंद्रह बीस इधर से उधर होने थे, राजा आया हुआ था। तो ये चीज़ें कहना कि हमने ये सोच के कि हम तो आगे आएंगे नहीं और ये कर्जा मान दो, ये सारी व्यवस्थाएं आज ये कर लेना बैंकिंग, इनको किसने मना किया है? ये अब ले लें उधार, बाद में चुका देंगे।